दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं इन्फोसिस के बारे में, साथ ही साथ बात करेंगे PARAS DEFENCE IPO को लेकर भी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आ रही है। यहाँ पर GMP के अंदर यानी कि ग्रे मार्केट प्रीमियम के अंदर लगभग दो गुना से ज़्यादा की तेज़ी आपको देखने को मिल रही है। तो क्या आपको इस आईपीओ के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि कल आपके पास आखिरी मौका है। तो सारे आपके डाउट इस वीडियो के थ्रू क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले बात कर लेते हैं इन्फोसिस के बारे में। इन्फोसिस की तरफ से आज के दिन भी हमें बहुत ही शानदार COLLABORATION की न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है। कंप्लीट ऑफिशियल अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, इन्फोसिस की ऑफिशियल न्यूज़ मैंने आपके सामने ओपन कर ली है। 22 सितंबर 2021 यानी कि आज ही के दिन की यह अपडेट्स निकल कर आई है, जिसमें आप देख सकते हैं Infosys to develop quantum computing capabilities on AWS for your information and records. आप यहाँ पर कंप्लीट डिटेल्स भी देख सकते हैं। इन्फोसिस ने यहाँ पर COLLABORATION किया है अमेजॉन वेब सीरीज़ के साथ, सर्विसेज के साथ में। यहाँ पर आप डिटेल भी देख सकते हैं, AWS के साथ में यहाँ पर कंपनी ने COLLABORATION किया है और आज ही के दिन हमें ये बड़ी अपडेट्स आते हुए देखने को मिल रही है। जो COLLABORATION किया गया है इसके अगर मेन ऑब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी कंपनी ने डिक्लेयर किया है, Amazon Basket is a fully managed quantum computing services that helps scientist and developers get started with the technology and accelerate research and discovery. Ultimately ये क्वांटम कंप्यूटिंग कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करने के लिए COLLABORATION हमें इन्फोसिस और साथ ही साथ अमेजॉन वेब सर्विसेज के साथ में देखने को मिल रहा है। तो यदि आपने इन्फोसिस के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर बहुत ही शानदार अपडेट इन्फोसिस की तरफ से हमें ये आते हुए देखने को मिल रही है। IT सेक्टर के सेकंड लार्जेस्ट कंपनी के अंदर हमें डेली बेसिस पर यहाँ पर कोई ना बड़ी अपडेट्स देखने को मिल रही है। पिछले एक साल के अंदर इन्फोसिस अपने शेयर होल्डर्स को लगभग 68% तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स यहाँ पर बनाकर दे चुका है। साथ ही साथ अगर आपने इन्फोसिस के अंदर Investment कर रखा होगा तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले एक साल में ये शेयर्स आपको पच्चीस सौ रुपये के लेवल्स पर भी ट्रेड होते हुए देखने को मिल सकता है। रिसेंटली आज ही के दिन आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ ने इन्फोसिस को लेकर यहाँ पर शॉर्ट टर्म के सत्रह सौ चौवालीस रुपये के टारगेट दिए हैं और अगर आज के ही Trading सेशन को आप देखेंगे तो इन्फोसिस ने आज ही के Trading सेशन में सत्रह सौ अड़तीस रुपये का हाई बनाया है। तो यहाँ पर जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से सत्रह सौ चौवालीस रुपये के टारगेट दिए गए हैं वो आने वाले एक से दो Trading सेशन में ही आपको अचीव होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो यदि आपने इन्फोसिस के अंदर पोजीशंस बनाए रखी है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं।
कल के दिन भी हमें इन्फोसिस की तरफ से एक शानदार अपडेट्स देखने को मिली थी, जिसमें इन्फोसिस ने सर्विस नाउ के साथ में पार्टनरशिप करी थी और इस सर्विस नाउ की पार्टनरशिप के कारण ही आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें इन्फोसिस के शेयर प्राइस के अंदर सत्रह सौ अड़तीस रुपये का हाई भी देखने को मिला था। तो यदि आप यहाँ पर इंट्राडे सेशन में भी इसे पिक करना चाहते हैं तो मैं आपके साथ में यहाँ पर इन्फोसिस के जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल है वो भी शेयर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं इन्फोसिस के जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहे हैं, जिसमें पहला रेजिस्टेंस सत्रह सौ पैंतीस रुपये पच्चीस पैसे का, दूसरा रेजिस्टेंस सत्रह सौ बावन रुपये पाँच पैसे का और तीसरा रेजिस्टेंस सत्रह सौ सतहत्तर रुपये पैंतीस पैसे का निकल कर आ रहा है। सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट सोलह सौ तिरानवे रुपये का, दूसरा सपोर्ट सोलह सौ उनसठ रुपये का और तीसरा सपोर्ट सोलह सौ इक्यावन रुपये का निकल कर आ रहा है। इन सपोर्ट को ध्यान में रखते हुए आप इंट्राडे सेशन के अंदर अपने रिस्क को मैनेज कर सकते हैं और डेली बेसिस पर काफ़ी शानदार प्रॉफिट इन्फोसिस के अंदर भी अर्न कर सकते हैं। हालांकि अगर आपने लॉन्ग टर्म पर्पस से व्यू बनाए रखा है तो डेफिनेटली ये शेयर लॉन्ग टर्म पर्पस में आपको पच्चीस सौ रुपये के लेवल्स पर भी ट्रेड होते हुए जल्द ही देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं Paras defence and space technologies IPO के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि ये आईपीओ 21 सितंबर 2021 यानी कि कल ही के दिन से स्टार्ट हो गया है और 23 सितंबर 2021 इस आईपीओ के अंदर अप्लाई करने की लास्ट डेट है, यानी कि कल आपके पास आखिरी मौका है यदि आप PARAS DEFENCE IPO के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो। अगर PARAS DEFENCE IPO की प्राइस बैंड की बात करी जाए तो इकसठ, एक सौ पैंसठ रुपये से लेकर एक सौ पिचहत्तर रुपये की इसकी प्राइस बैंड रखी गई है। लेकिन मेरा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप PARAS DEFENCE IPO के अंदर अप्लाई करते हैं तो आप इसकी जो कट ऑफ प्राइस है एक सौ पिचहत्तर रुपये उसी पर अप्लाई करिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको अलॉटमेंट मिलने के चांसेस कहीं गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आईपीओ के साइज़ की बात करें तो एक सौ सत्तर करोड़ रुपए आईपीओ की साइज़ रखी गई है। लिस्टिंग, लिस्टिंग आपको एनएसई और बीएसई दोनों पर ही देखने को मिलने वाली है। और आईपीओ की लोट साइज़ की अगर बात करें तो एक लोट के अंदर यानी कि आप अगर एक लोट अप्लाई करते हैं तो 85 शेयर्स अगर आपको अलॉट होता है आईपीओ तो आपके डीमेट अकाउंट के अंदर 85 शेयर्स PARAS DEFENCE IPO के क्रेडिट कर दिए जाएंगे। अब आज के अगर सब्सक्रिप्शन की बात करी जाए तो PARAS DEFENCE IPO के सब्सक्रिप्शन स्टेटस को अगर हम चेक करें तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन, जहां कल हमें ज़ीरो परसेंट यहां पर क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स की तरफ से आईपीओ सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा था, वहीं आज 1.67% का क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स की तरफ से सब्सक्रिप्शन देखने को मिल रहा है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की अगर बात करें तो नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स की तरफ से 26.32% का हमें सेकेंड डे यहाँ पर सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने को मिल रहा है। और अगर रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करी जाए तो 68.37% यानी कि सबसे ज़्यादा हमें रिटेल इन्वेस्टर ही इस आईपीओ को लेकर एक्साइटेड देखने को मिल रहे हैं। और ओवरऑल अगर PARAS DEFENCE IPO की बात करें तो सेकेंड डे लगभग फोर्टी परसेंट, फोर्टी गुना यानी कि 40 गुना ये ओवर सब्सक्राइब्ड हो चुका है। आप डेली इसका डाटा भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। डे वन और डे टू का यहाँ पर सब्सक्रिप्शन स्टेटस मैंने आपके सामने ओपन कर रखा है। कल के दिन हमें PARAS DEFENCE IPO लगभग 16 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब देखने को मिला था, वहीं आज बढ़कर 40 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब तक पहुँच चुका है। नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल्स के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बीस लाख सत्रह हज़ार नौ सौ इकतालीस शेयर्स रखे गए हैं। नॉन इंस्टीट्यूशनल्स के लिए पंद्रह लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ छप्पन शेयर्स यहाँ पर रखे गए हैं और रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करें तो पैंतीस लाख पिचासी हज़ार नौ सौ छियानवे शेयर्स यहाँ पर अलॉट किए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स की बात करी जाए तो इकहत्तर लाख चालीस हज़ार सात सौ तिरानवे शेयर्स आपको इस आईपीओ के थ्रू देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं PARAS DEFENCE IPO की जो ग्रे मार्केट प्रीमियम आपको यहाँ पर रिसेंटली देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अगर हम कल की बात करें तो कल के दिन आपको इसकी GMP टू थर्टी रुपीज़ यानी कि 230 देखने को मिल रही थी, लेकिन आज ही के दिन इसकी ग्रे मार्केट प्रीमियम प्रीमियम बढ़कर दो सौ पैंतालीस रुपये पर पहुंच गई है, यानी कि लगभग 140% तक का लिस्टिंग गेन आपको इसके अंदर अभी के टाइम पर देखने को मिल रहा है। तो यदि आप PARAS DEFENCE IPO के अंदर अलॉटमेंट लगाना चाहते हैं तो कल के दिन आपके पास आखिरी मौका है इस आईपीओ के अंदर अप्लाई करने का। यदि आपने अभी तक फ्री डीमेट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी जहां से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। वन डे आपका डीमेट अकाउंट ओपन हो जाएगा और उसके बाद कल के दिन आप इसके आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। PARAS DEFENCE IPO से रिलेटेड अगर आप कोई और अपडेट चाहते हैं तो नीचे आप कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। इन्फोसिस से रिलेटेड भी जो ऑफिशियल अपडेट्स निकल कर आई है वो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।